हेलो दोस्तों, csc Parivar में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं आधार सीडिंग के बारे में। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि वोटर आईडी में आधार लिंकिंग का जो प्रोसेस है वो हमारे सीएससी में आ चुका है और इसके तहत आप लोगों को जो कमीशन मिलेगा तीस से चालीस रुपये कमीशन बड़ी ही आसानी से आप अर्जित कर सकते हैं पर आधार सीडिंग का। तो कैसे करना है उसके लिए सबसे पहले आपको अपने डिजिटल सेवा पोर्टल पे आ जाना है। यहाँ पे सर्विसेज पे जाना है। सर्विसेज पे जाने के बाद ऑल सर्विसेज आपको यहाँ पे शो होने लगेंगी। जितने भी हमारे डिजिटल सेवा पोर्टल पे सर्विसेज रन कर रहे हैं सारी सर्विसेज यहाँ पे शो करेंगी, पुरानी और नई। इसके बाद यहाँ पे देखिए राइट साइड में होगा ये सर्च, सर्च में करना है। सर्च पे करने के बाद यहाँ पे लिखना है इलेक्शन। इलेक्शन जैसे ही लिखेंगे तो ऑटोमेटिक आपको दो सर्विसें आएंगी इलेक्शन से रिलेटेड। तो हमको पहले वाले पे क्लिक कर देना है। इसमें दो, एक इलेक्शन कार्ड प्रिंट का है और पहला है छत्तीसगढ़ इलेक्शन। तो पहले वाले पे टिक कर देना है। इसके बाद अगर आप पहली बार सीएससी से लॉगिन हो रहे हैं तो यहाँ पे यस करने के लिए ऑथराइजेशन पूछेगा। इसके बाद हम अपने पोर्टल पे आ चुके हैं। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट आप लोगों को सिलेक्ट कर लेना है। ये केवल छत्तीसगढ़ वाले VLE के लिए है, अभी छत्तीसगढ़ और पंजाब में चालू हुआ है। इसके बाद असेंबली पार्ट जो भी है पार्ट नंबर वो सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद फिर सिलेक्ट पे क्लिक कर देना है। सिलेक्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए बहुत सारी सर्विसें आ गई। सबसे पहली जो सर्विस है मतदाता, इसमें सूची में नाम जोड़ना है वो जोड़ सकते हैं। इसके बाद दूसरा जो है इसमें लिस्ट का नाम देखना है वो यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद है मतदाता सूची का नाम हटाना है तो वो कर सकते हैं। और सबसे नीचे लास्ट में देखिए यहाँ पे दिया हुआ है आधार फीडिंग का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अभी तक जितने भी आधार फीडिंग का काम हो रहे थे वो सारे आपके बीएलओ के माध्यम से हो रहे थे, बट अब आप लोग अपनी CSC Portal के माध्यम से करेंगे और कमीशन भी उसको मिलेगा। इसके बाद daily card printing status check कर सकते हैं। कार्ड प्रिंट करके भी अच्छा इनकम कमा सकते हैं आप लोग। और मतदाता सूची से नाम हटाना है या फिर नाम में किसी भी प्रकार का कोई चेंजेस करने हैं वो यहाँ से आप इस पोर्टल के माध्यम से बड़ी ही आसानी से कर पाएंगे। ये छः सर्विस अभी लाइव हो चुकी हैं छत्तीसगढ़ के लिए और अभी दूसरा जो स्टेट है वो पंजाब में लाइव हो चुका है। बाकी स्टेटों का अभी लाइव नहीं हुआ है। जैसे ही लाइव हो जाएगा सबसे पहले आपको हमारे चैनल के माध्यम से वीडियो मिल जाएगा, जिससे आप उसको सर्विस को कैसे यूज़ करना है वो हम इस वीडियो के माध्यम से, अपने वीडियो के माध्यम से आप लोगों तक ज़रूर शेयर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे जैसे आधार फीडिंग करना है तो क्लिक here पे कर देना है। क्लिक here पे करने के बाद हमको न्यू टैब में रिडायरेक्ट कर देगा। न्यू टैब में जाने के बाद यहाँ पे देखिए कंटिन्यू जारी रखे पे करना है। इसके बाद यहाँ पे दो प्रकार से आप सर्च करते हैं, विवरण द्वारा खोजें और पहचान पत्र क्रमांक द्वारा खोज सकते हैं। दो तरह से आपको पहचान पत्र क्रमांक नहीं पता है तो विवरण द्वारा खोज सकते हैं। अगर पहचान पत्र पता है तो एपिक नंबर स्टेट डाल करके इसके बाद कैप्चा कोड डालना है, जैसे छत्तीसगढ़ है। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा डालना है, खोजे पे जैसे ही click करेंगे नीचे लिस्ट आ जाएगी जितने भी उस नाम से होंगे। इसके बाद विवरण द्वारा खोजना है तो नाम है, पिताजी का नाम है, उम्र है या डेट ऑफ बर्थ पता है तो डेट ऑफ बर्थ भी डाल सकते हैं यहाँ पे। इसके बाद मेल फीमेल, राज्य, जिला और विधानसभा जो भी आपका लगता है वो डाल के इसके बाद कैप्चा डालना है। नीचे आके कैप्चा डालने के बाद जैसे ही सर्च करेंगे पूरी लिस्ट आ जाएगी जितने भी लोग होंगे उस नाम के। तो इसके बाद यहाँ पे नया आवेदन भी कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल पे बने रहें। ऐसे ही लेटेस्ट जानकारी के लिए आपके अपने चैनल csc Parivar के साथ।